पच्चास साल के ये टेलेविजिन स्टार जो अपने घर से निकले थे बॉम्बे की फ्लाइट बोर्ड करने इस वक्त लापता हैं ये टेलेविजिन आक्टर कोई और नहीं बलकि तारक महता का उल्टा चश्मा में रोशन सिंग सौडी का रोल निभाने वाले गुरुचरन सि हैं क्या है इनके मिसिंग होने के सभी अपडेट्स और ये पूरा केस आईए जानते हैं इस वीडियो में नमास्ते एन हलो एव्रिवान आयम प्रुशा और आप देख रहे हैं अनकट 26 एपरिल 2024 को गुरुचरन सिंग के पिता जी ने दिल्ली के पालम एरिया के पुलिस टेशन में अपने बेटे की मिसिंग रिपोर्ट दर्ज करवाई थी उन्होंने इस रिपोर्ट में ये लिखवाया कि कैसे गुरुचरन सिंग अपने घर से 22 एपरिल को साड़े आठ बजे सुबा निकले थे बंबाई की फ्लाइट बोर्ट करने के लिए लेकिन गुरुचरन सिंग के पिता जी को कुछ टाइम बात ये पता चला कि कैसे गुरुचरन सिंग मुंबई कभी पहुचे ही नहीं और साथ ही उनके दोनों मुवाईल फोन्स भी काफी टाइम से बंध है पुलिस ने इस केस में इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है और एक पुलिस अफसर के बयान के मताबिक वो काफी सिंसेरली गुरुचरन सिंग जी को ढून रहे है दिल्ली पुलिस ने इस केस में ये भी बताया है कि कैसे गुरुचरन ने अपने गायब होने से पहले साथ हजार रुपे विड़्ौ करवाए थे फ्रॉम एन एटीम इन डेली नोट करने वाली बात ये है कि कैसे उनका फोन उस लास लोकेशन पर ट्रेस होने के बाद से ही बंध है उनकी फ्लाइट 22 एप्रिल मंडे सुभा साड़े 8 बजे की थी मगर गुरुचरन सिंग एक ट्राफिक इंटर्सेक्शन जो पालम याने की उनके घर के पास है वहाँ सुभा 9 बच के 14 मिनिट पर देखे थे जिसका मतलब है कि उन्होंने कभी अपनी फ्लाइट बोर्ड ही नहीं की एक CCTV फुटज के मताबे गुरुचरन सिंग एक बैक पाक लिए लास्ट रोड क्रॉस करते देखे थे इस वक्ट पुलिस एरपोर्ट की CCTV फुटज भी मॉनिटर कर रही है to trace his route अक्टर गुरुचरन सिंग 22 एपरिल 2024 से मिसिंग है उनके सभी फैन्स और को अक्टर्स इंक्लूडिंग जैनिफर मिस्ट्री बंसिवाल काफी शौक में हैं और उनकी safety के लिए constantly pray कर रहे हैं इसी case के दौरान गुरुचरन सिंग के producer जमनादास मजीठिया से बात करने पर ये पता चला कि कैसे जमनादास एक meeting में थे जब भक्ती सोनी जो की गुरुचरन सिंग और उनकी common family friend है उन्होंने जेडी को call किया और उनसे ये कहा कि वो उनसे एक serious situation के बारे में कुछ discuss करना चाहती है जिसके बाद भक्ती सोनी ने उन्हें ये बताया कि कैसे गुरुचरन 22 April से missing है और वो उसी दिन मुंबई आने वाले थे भक्ती सोनी गुरुचरन को receive करने इनफाक्ट एरपोर्ट पर भी गई थी लेकिन उन्हें वे कहीं भी नहीं दिखे जब भक्ती सोनी ने एरपोर्ट अधिकारियों से इस बारे में inquiry करी तो एरपोर्ट के स्टाफ ने उन्हें बताया कि कैसे गुरुचरन ने तो कभी flight board की ही नहीं जिसके बाद भक्ती सोनी ने ये कहा कि कैसे गुरुचरन ने उन्हें मुंबई आने से पहले ये text भी किया था कि अब वो boarding process शुरू करने वाले हैं इसलिए वो भक्ती से बात नहीं कर पाएंगे जेडी ने ये भी कहा कि कैसे गुरुचरन सिंग जी के माता पिता काफी समय से उनकी तलाश कर रहे हैं और वह काफी बुरी हालत में हैं क्यूंकि उनकी तब्यद भी ठीक नहीं रहती है इस वक्त तारक मैता का उल्टा चश्मा की पूरी कास भी गुरुचरन सिंग के बारे में पोस्ट करके उनके ले अवेर्नेस पिला रही है ताकि लोग उन्हें ढूंद सके गुरुचरन काफी समय से तारक मैता का उल्टा चश्मा में रौशन सिंग सोडी का किरदार निभाते आए हैं लेकिन हाली में उन्होंने ये शो भी छोड़ दिया था जब शो को लेकर काफी सारी कॉंट्रोवर्सी सामने आई थी According to reports, तारक मैता का उल्टा चश्मा के प्रड्यूसर असित कुमार मोदी ने गुरुचरन सिंग को भी उनके पैसे नहीं दिये थे मगर जैनिफर मिस्टी के साथ केस होने के बाद उनके सभी ड्यूस क्लियर कर दिये गए On-screen गुरुचरन सिंग जी के बेटे का रोल निभाने वाले आक्टर समेशा ने हाली में ये भी रिवील किया है कि ये जितने भी claims हैं that गुरुचरन सिंग was depressed, ये सब fake है समेशा ने 4-5 महीने पहले ही गुरुचरन से phone पे बात की थी about their respective careers और वे एक बहुत ही जिंदा दिल और कभी हार न मानने वाले इंडिविजुल हैं भले ही उन पे काफी जादा लोन था और उनका करियर भी उतना अच्छा नहीं चल रहा था लेकिन वो हर चीज को काफी optimistic तरीके से handle कर रहे थे देरफोर समेशान ने इन depression claims को deny करते ये कहा कि वो कभी सोच भी नहीं सकते कि गुरुचरन सिंग खुद को hurt करेंगे पुलिस फिलहाल इस case पर investigate कर रही है IPC 365 के अंडर इस case को register भी कर लिया गया है Now, as his fans and well-wishers, we really hope that गुरुचरन सिंग returns home safely अगर entertainment industry से जुड़ा ये update आपको informative लगा हो then please drop in your views and make sure you subscribe to Uncut